Hello student, Guru Ramdas convent school channel में आपका स्वागत है। आज हम विशेषण के बारे में पढ़ेंगे। आपका हिंदी व्याकरण का चैप्टर विशेषण विशेषण किसे कहते हैं और विशेष्य किसे कहते हैं, इन दो चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले हम विशेषण की परिभाषा देख लेते हैं। संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। और विशेषताएं कौन कौन सी? गुण, दोष, रंग, आकार, दशा, अवस्था। इसके अलावा किसी भी वस्तु की संख्या और उसका परिमाण बताने वाले शब्द भी विशेषण ही कहलाते हैं। ठीक है, तो संज्ञा और सर्वनाम हम पहले ही जान चुके हैं किसे कहते हैं। किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं और संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, तो सीधा सीधा हमें समझ आ गया कि इनकी जो विशेषता बताएगा वो शब्द क्या कहलाएगा, विशेषण कहलाएगा। यहाँ पर कुछ उदाहरण दे रखे हैं। देखिए, हरा पेड़, काला कौआ, इनमें देखिए पेड़ क्या है, संज्ञा शब्द है और हरा शब्द इसकी विशेषता बता रहा है, तो ये हरा जो है वो क्या कहलाएगा, विशेषण कहलाएगा। ठीक है, काला कौआ, चार पुस्तक, बूढ़ा आदमी, चालाक लोमड़ी, गोल मेज आदि। इन सब उदाहरणों में ये जो रेखांकित शब्द हैं ये क्या बता रहे हैं, संज्ञा शब्द की विशेषता बता रहे हैं। उपयुक्त उदाहरण में रेखांकित शब्द किसी न किसी संज्ञा शब्द की विशेषता बता रहे हैं, अतः ये विशेषण कहलाते हैं। आया समझ में? संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। अब वो विशेषता जो है वो किसी चीज़ का गुण हो सकती है, उसका दोष भी हो सकता है, उसका रंग, आकार, दशा, अवस्था या फिर उसकी संख्या या उसकी मात्रा भी हो सकती है। अब हम जानेंगे विशेष्य किसे कहते हैं। विशेषण जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेष्य कहते हैं। ऊपर दिए गए उदाहरणों में पेड़, कौआ, पुस्तक, आदमी, लोमड़ी और मेज, ये सभी विशेष्य हैं। ये देखिए यहाँ पर ये तो हो गए विशेषण, और जिन शब्दों की विशेषता बताई गई है वे कहलाएंगे विशेष्य। जैसे यहाँ पर पेड़ विशेष्य हो गया, इसमें कौआ विशेष्य हो गया, इसमें पुस्तक, यहाँ पे आदमी, लोमड़ी और मेज, ये सभी क्या कहलाएंगे, विशेष्य कहलाएंगे। तो इस वीडियो में आपको विशेषण और विशेष्य के बारे में पता चला। अगले वीडियो में हम विशेषण के भेद के बारे में पढ़ेंगे, विशेषण के कितने भेद होते हैं और उनकी क्या-क्या पहचान है। ठीक है।